नमस्कार, views today में आपका स्वागत है। मैं हूं सुनील डोगरा। जिस तरह से कल देर रात्रि की बात करें, डीसी jammu द्वारा एक ऑर्डर जो है वो निकाला जाता है धारा 144 को लेके। जिस तरह से आए दिन की बात करें तो लगातार हमें प्रोटेस्ट करते हुए लोग ब्रिज पे नजर आते हैं। उसी सिलसिले में एक डीसी jammu द्वारा एक ऑर्डर निकाला जाता है। उसी चर्चा पे हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है एकजुट jammu से Ankur Sharma ji. आए दिन चलते Ankur Sharma ji हर एक मुद्दों को लेके हमें सोशल मीडिया पे देखने को मिलते हैं, तो आज भी इनसे हम रूबरू करवाएंगे। सर, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। सर, क्या कहेंगे आप, जैसे कि आपने देखा होगा देर रात्रि एक जो डीसी द्वारा ऑर्डर जो है वो निकाला जाता है, जिस तरह से आए दिन चलते प्रोटेस्ट भी लगातार हो रहे थे, उसी सिलसिले में उसको बंद करने के लिए धारा 144 लगा दी गई है, इस पे क्या कहेंगे?
जी धन्यवाद। देखिए, तमाम गवर्नेंस के इश्यूज़ पे और बहुत सारे और वाइटल इश्यूज़ पे टोटल एडमिनिस्ट्रेटिव कोलैप्स है, फेलियर है। और इसके चलते आप ये देखें कि jammu में आए दिन विरोध प्रदर्शन होते रहते हैं, डेमोन्स्ट्रेशंस होती रहती हैं, प्रोटेस्ट्स होते रहते हैं। आप पीएचई डेली वेजर्स से लेके एनएचएम के लोगों को देख लीजिए, आप युवा राजपूत सभा जो आज डिमांड कर रही है उनसे, आप जो बड़ी अब व्यापक अभी एक एजिटेशन होने वाली है बार एसोसिएशन jammu की अध्यक्षता में, उनको देख लीजिए।
जी।
तो तकरीबन हर दिन कोई ना कोई ऐसा ग्रुप, कोई ना कोई ऐसा पीड़ित वर्ग जो है वो सड़कों पे होता है। त्राहिमाम त्राहिमाम की परिस्थिति बनी हुई है। तो एक गलत इंटेंशन के चलते एक ऑर्डर निकाला गया जिससे लोगों की आवाज़ को मजल किया जाए, इंटेंशन।
जी।
हाँ, ये ठीक बात है कि ठीक है पुलों पे आप रोकते हैं, रैशनली आप उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि लोगों की सेफ्टी और सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए उस मंशा से अगर ये ऑर्डर निकाला गया होता तो obviously we would have welcomed it. उसके साथ ही इनको, जैसे दिल्ली में जंतर मंतर है कि जहाँ पे जाके आप विरोध प्रदर्शन कर सकते हैं, वैसी कोई जगह यहाँ पे स्पेसिफाई करनी थी, करके ये ऑर्डर निकाला होता तो बात समझ आती थी कि ठीक है, they are allowing people to protest, protest करने की इजाज़त है, उनके लिए कोई बाधा उत्पन्न नहीं कर रहे हैं।
जी।
लेकिन ये सिर्फ स्टॉल करने के लिए कि बहुत अब प्रोटेस्ट्स हो गए, हर जगह हर लोग हर समय लोग उठ के आ जाते हैं, तो उनकी आवाज़ को कैसे दबाया जाए, उस मंशा से निकाला हुआ ऑर्डर ये प्रतीत होता है। क्योंकि जो कंडक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का इस समय है वो इस इंटरप्रिटेशन के अलावा और कोई इंटरप्रिटेशन हमें सजेस्ट ही नहीं करता है। तो एक तो अगर इनको ऐसे ऑर्डर्स निकालने हैं आउट ऑफ the blue, जब आपके विरोध प्रदर्शन बढ़ रहे हैं, तो आप कम से कम कुछ जगहें चिन्हित कर दीजिए जहां पे लोग अपना विरोध प्रदर्शन रजिस्टर करें, जताएं, और फिर ऐसे ऑर्डर्स निकालिए। ठीक है, that is understandable, वो एक रिस्की जगह है, वहाँ पे एक्सीडेंट प्रोन एरिया है, लोगों को बहुत इनकन्वीनियंस हो जाती है अगर 10 मिनट के लिए भी गाड़ी रुक जाए, हॉस्पिटल्स से कनेक्टिविटी है, पेशेंट्स रहते हैं, बुज़ुर्ग रहते हैं, बच्चे रहते हैं, वो सब आर्ग्यूमेंट्स बिल्कुल ठीक है।
जी।
लेकिन होलिस्टिकली आपको ये देखना है कि this should have been done along with notification of certain places जहाँ पे जाके आप जंतर मंतर की तरह यहाँ पे प्रोटेस्ट्स कर सके। इंटेंशन ठीक नहीं है। इंटेंशन में इनकी सोच में बूढ़े बुज़ुर्ग वो नहीं है। ये देख रहे हैं कि किस तरीके से लोगों को रोका जाए ज़्यादा एक सिचुएशन क्रिएट करने से पहले।
सर, जैसे कि आपने देखा होगा और सुना भी होगा, युवा राजपूत सभा की तरफ से यूथ जो था महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी को लेके लगातार प्रोटेस्ट कर रहा था, उनके प्रोटेस्ट को भी रोक दिया गया, जाने की धारा जो है 144 लगा दी गई है। इसका मतलब कि उन्होंने यही बताया कि 3 से 4 लोग ही वहाँ बैठ पाएंगे। इस पे क्या टिप्पणी देंगे?
नहीं, वो तो सेक्शन 144 सीआरपीसी में जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने ऑर्डर निकाला है उसका स्कोप यही है, असेंबली नहीं हो सकती, एरिया स्पेसिफाई कर दिया है कि कहाँ कहाँ, तो वो उस ऑर्डर का नेचुरल कॉन्सिक्वेंस होगा कि फिर वहाँ पे भीड़ भाड़ जमा नहीं हो सकती, प्रोटेस्ट एटसेट्रा नहीं हो सकते, चार से अधिक लोग असेंबल नहीं हो सकते। तो वो तो एक नॉर्मल सी चीज़ है after the notification of this order.
Sir, यहाँ तक कि ये कहाँ तक का सही है कि यहाँ तक कि मीडिया को भी वहाँ पे रोका जा रहा है, उनसे बातचीत करने नहीं दी जा रही। इस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो इस तरह से कहा जाता है कि fourth pillar of democracy media आती है। दूसरी तरफ की बात करें सर, क्या हमें अब पास लेके बाहर निकलना पड़ेगा घर से, या पास लेके उनको दिखा के उनसे बात करनी चाहिए? ये कहाँ तक का सही है कि मीडिया को ही पीछे कर दिया गया?
नहीं, आपको ये सवाल उनसे पूछने चाहिए जिन्होंने इस ऑर्डर को नोटिफाई किया है, जिनके कहने पे, सरकार के कहने पे ही डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट तो एक मुलाजम है, मात्र टूल है कि चलो निकालिए तो निकाल दिया, लेकिन इसके पीछे जो निकलवाने वाले लोग हैं, आपको अपने माइक्स उनके सामने करने चाहिए, उनसे पूछना चाहिए। और दूसरा, मुझे लगता है कि अब इस चीज़ को लेके कैंपेन चलाना चाहिए कि जंतर मंतर जैसी कोई बड़ी बढ़िया साइट जो अच्छी लोकेशन पे हो, जहाँ बैठ के अगर प्रदर्शन हो तो पूरे jammu को पता चले कि प्रदर्शन हो रहा है, वैसी सरकार बनाए। मुझे लगता है कि उस दिशा में हमें बढ़ना चाहिए, क्योंकि पुलों पे और इन पे प्रदर्शन एक समय तक समझ आती है बात, that I understand, but मुझे लगता है कि अल्टीमेटली अगर एक प्रॉपर इंस्टीट्यूशनलाइज करना है चीज़ों को तो फिर आपको एक जंतर मंतर यहाँ पे बनवाना चाहिए। मतलब मीडिया की भी ये जिम्मेवारी है कि ये भी सरकार से सवाल भी पूछे और दबाव भी बनाए, हम तो करेंगे ही।
सर, जैसे कि jammu को मंदिरों का शहर कहा जाता है, अब jammu जो है प्रोटेस्ट का शहर बनते जा रहा है। दूसरी तरफ से बात करें डेली वेजेस की बात करें, एफए बच्चों की बात करें, लगातार धरने पे बैठे हुए हैं, उनको कोई भी देख रेख नहीं कर रहे, वो भी रोने पे बच्चे रो रहे हैं कि यहाँ तक उनका यही कहना है कि हमने दिन रात एक मेहनत की थी इस एग्ज़ाम को पास करने के लिए। तो इस पर क्या टिप्पणी देना चाहेंगे सर?
देखिए, स्कैम्स जो हैं वो jammu kashmir के इतिहास में कोई नई चीज़ नहीं है। अब लोग जागरूक इतने हो गए हैं, सोशल मीडिया नेटवर्क्स इतने स्ट्रांग हो गए हैं कि अब इनकी चोरियां छिपती नहीं है, लोग इन्हें एक्सपोज कर देते हैं।
जी।
सरकार को लोगों ने एक्सपोज कर दिया।
डेटा जो अवेलेबल था पब्लिक डोमेन में उसका कंपैरेटिव एनालिसिस करके अपने जो भी फार्मूलाज लगा के इस तरीके की चीज़ें पेश की गई कि कोई भी आम व्यक्ति उसे देखे स्क्रीन पे तो ये कहेगा ये तो सीधा साधा स्कैम है।
जी। जी।
तो इस तरीके से ये स्कैम्स एक्सपोज हुए। अब उस पर ऐसा एक एक्शन करने की मंशा बनाई गई कि जिससे किसी न किसी तरीके से सरकार की भी फेस सेविंग हो। स्कैम्स रिपीट ना हो उसके लिए आपको इंस्टीट्यूशन में रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस करने की ज़रूरत रहती है। आपको अपने सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी इंट्रोड्यूस करने की ज़रूरत रहती है और उसके लिए व्यापक तौर पे मॉडल्स हैं जो आपको करने हैं।
जी।
आप सीमित रखते हैं अपने आप को एफआईआर दर्ज करने तक। आप ये मैसेज देना चाहते हैं कि देखिए इस एग्ज़ाम में स्कैम था, हमने स्क्रैप ही कर दिया। क्या इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन हो सकता था? क्या कोई आप एक्सपर्ट्स बैठा के कोई ऐसा रास्ता निकाल सकते थे कि जो लोग नकल करते हुए पकड़े गए हैं, जिन लोगों पे शक है और जो सेलेक्ट हो गए हैं, उनको आप बाहर निकालें? कुछ सीट्स जो लोगों ने मेहनत करके पाई हैं, कुछ सीट्स पे उनको सेलेक्ट करके रखे, बाकी सारी सीट्स को एडवर्टाइज करें। ये किस तरीके से हो सकता था, ये एक चर्चा का विषय, लेकिन क्या ही हो सकता था, क्या डिस्कशन की गई, नहीं की गई। आपने अपने आप को सीमित रखा छोटे मुलाजिमों को जेल भेजने तक के लिए।
जी।
जो बड़े बड़े लोग इसमें, क्योंकि ये स्कैम है, ये हाईएस्ट लेवल तक जाती हैं इसकी तारें, तो क्या आपने उन लोगों के नाम पब्लिक डोमेन में लाए? क्या जो मास्टरमाइंड थे, इसमें कई सैकड़ों करोड़ों की उगाही हो गई, वो पैसा कहाँ गया, क्या कोई इन्फॉर्मेशन है? बड़े लोगों पे कोई कार्रवाई हुई तो आगे भी होगी कि नहीं होगी? इनका ट्रैक रिकॉर्ड देख के तो यही लगता है कि नहीं होगी। तो मुझे लगता है कि इट्स अगेन एन इंस्टेंस जहाँ पे सरकार बिल्कुल फेल होते हुए नज़र आती है और एक बहुत अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है, और इसी के चलते जो समाज में तनाव पैदा हुआ है, वो तनाव बड़ी एक मूवमेंट की शेप ना ले ले तो इस तरीके के ऑर्डर्स भी निकाले जा रहे हैं। इससे पहले भी आज तवी ब्रिज की बात अगर हो रही है कि विरोध प्रदर्शन बढ़ रहे हैं, लोग आके बैठते हैं, कई सालों से बैठते हैं।
तो सर क्या लगता है कि आने वाले टाइम में, जैसे कि तवी ब्रिज की बात करें, अभी जो है कर्फ्यू लगा दे, क्या लगता है कि आने वाले टाइम में ये हमें कर्फ्यू देखने में मिलेगा, इस पे क्या कहेंगे?
नहीं, देखिए, ऑर्डर तो तीन महीने के लिए है, क्लियर है, और मुझे लगता है कि इसे एक्सटेंड भी किया जाएगा। लेकिन मैं फिर ये कह रहा हूँ कि मुझे लगता है कि जंतर मंतर जैसी साइट jammu में सरकार को बनानी चाहिए। ये केवल लोगों की आवाज़ को बंद करने की मंशा से जो ऑर्डर पास किया गया है, ये लोग एक समय तक ही एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि अगर लोगों को अपना विरोध प्रदर्शन रजिस्टर करने के लिए कोई जगह ही नहीं होगी तो फिर एक सौ चवालीस के ऑर्डर की भी लोग अल्टीमेटली अवहेलना करेंगे, क्योंकि सेलेक्टिव आपका कंडक्ट नहीं हो सकता।
जी।
ऐसी परिस्थितियाँ बनेगी, अगर लोग तड़प रहे हैं तो फिर उन पर एफ I R लगे, उन्हें आप जेल भेजें, उससे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
जी।
अगर आप इसे इनडेफिनेटली रखते हैं और पैरेलली कोई जगह भी नहीं बनाते हैं जहाँ पे लोग प्रोटेस्ट अपना रजिस्टर कर सके, जैसे मैंने बताया जंतर मंतर की तरह, तो मुझे नहीं लगता कि ये ऑर्डर्स जो है आने वाले समय में कारगर होंगे।
जी।
सर, तीन सौ सत्तर की बात करते हैं, तीन सौ सत्तर हटने के बाद आपको क्या कुछ उसमें फ़ायदे नज़र आए हैं, क्या कुछ नुकसान उसमें नज़र आ रहा है आपको?
नहीं, तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को हटाने के लिए एकजुट जम्मू पार्टी ने संघर्ष किया। और हम क्यों कहते हैं कि एकजुट पार्टी ने ही संघर्ष किया जम्मू संभाग में? क्योंकि भाजपा और पीडीपी की जब सरकार बनी थी तो एक डॉक्यूमेंट बना था एजेंडा ऑफ अलायंस। तो भाजपा और पीडीपी ने मिलकर कहा था कि इन बिंदुओं पे ही हम काम करेंगे।
जी।
तो उसमें बीजेपी ने पीडीपी को लिख के दिया था कि तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को हटाने की बात तो छोड़ो, हम इस पर बात भी नहीं करेंगे, ये बात लिखित में है। तो इसीलिए बाकी किसी और पॉलिटिकल पार्टी के एजेंडा में ये था नहीं कि तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए के खिलाफ जंग लड़नी है। तो एकजुट जम्मू पार्टी ने, और आप साक्षी हैं, you people covered अस, उस समय आपने बहुत कवर भी किया हमें, जिस तरीके से बड़े बड़े सेमिनार्स, बड़े बड़े mass awareness programmes, press conferences, धरना प्रदर्शन करना, वो सब चीज़ें होती थी।
जी। यस। जी जी।
तो तीन सौ सत्तर ख़त्म हुआ। तो तीन सौ सत्तर ख़त्म करना तो एक अनिवार्य कदम था jammu kashmir की प्रॉपर इंटीग्रेशन के लिए इंडियन यूनियन में, दैट्स नंबर वन। दूसरा, जो एक तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए के कारण जो एक यहाँ पे एक नॉन सेक्युलर, एक थियोक्रेटिक, एक इस्लामिक स्टेट जैसा ये सिस्टम निर्मित हो गया था, उसे लीगली एटलीस्ट ध्वस्त करना, उसके लिए तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए का खात्मा ज़रूरी था। यहाँ पर है कि हम कभी एक्सेप्ट एक्सेप्ट नहीं कर सकते थे कि इस आधार पे कि चूंकि jammu kashmir एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट है, इसलिए हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पे लागू नहीं होगा। ये टू नेशन थ्योरी की जो बेसिक बुनियाद थी उसे कभी भी एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता था, उसके खिलाफ जंग लड़ी, उसे हटाया। फ़ायदे तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को ख़त्म करने के बाद तब आपको ग्राउंड पर दिखना शुरू होने थे अगर इस एब्रोगेशन को इसके लॉजिकल कंक्लूजन तक लेके जाया जाता।
जी।
अनफॉर्चुनेटली बीजेपी और केंद्र सरकार ने अपने घुटने टेके। मुस्लिम अपीजमेंट के चलते तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को बैकडोर से रीइंट्रोड्यूस करने की डिमांड जो थी उसे माना।
जी।
डोमिसाइल लॉ के ज़रिए या दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के आधार पर डिलिमिटेशन करके तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए के जितने भी जो पॉजिटिव चीज़ें होनी थी देश के लिए भी और जम्मू संभाग के लिए भी और पूरी रियासत के लिए भी, उन्हें बिल्कुल उसकी पॉसिबिलिटी को ख़त्म कर दिया गया। तीन सौ सत्तर और पैंतीस ख़त्म होने के बाद ऐसी परिस्थिति बननी थी कि kashmir से पावर सेंटर हट के जम्मू में शिफ्ट होता, और उसका सबूत आपने अभी देख लिया कि जिस तरीके से यहाँ पे अभी जो वोटर बेस बढ़ा है, नॉन लोकल वोटर्स को राइट मिलने के बाद, वेस्ट पाकिस्तानी रेफ्यूजीज़ को वोट का राइट मिलने के बाद, या वाल्मीकि दलित समाज के लोगों को वोट का राइट मिलने के बाद अस्सी से नब्बे परसेंट वोटर बेस की जो इंक्रीज़ हुई है वो जम्मू संभाग में हुई है।
जी।
लेकिन दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के आधार पर डिलिमिटेशन करके इस इंक्रीज को जो जम्मू के फेवर में हुई थी उसे अनअकाउंटेड फॉर कर दिया गया अगले पंद्रह साल के लिए, क्योंकि दो हज़ार ग्यारह को आधार बना लिया और उस आधार पे इन लोगों को जोड़ा नहीं, इन लोगों के ना जुड़ने के कारण सैंतालीस सीट्स kashmir को दे दी और कम जम्मू को दी, जबकि इसके हिसाब से और अगर ठीक सेंसस होता दो हज़ार इक्कीस का Plus addition of these voters, West Pakistani refugee, Valmiki समाज के लोग, बहुत समय से हिंदुस्तान के तमाम स्टेट्स के लोग जो यहाँ पे रह रहे हैं, जो यहाँ पे वोटर बनना चाहते हैं, तो jammu को 50 प्लस सीट्स मिलती, kashmir को अराउंड 40 के करीब मिलती, चीफ मिनिस्टर jammu से बनता, यानी अलगाववादियों से सत्ता छिन के राष्ट्रवादी समाज के हाथ में आती।
जी।
एक ट्रबल्ड स्टेट में रिक्वायरमेंट भी यही है, जहां अलगाववाद की सेसेशनिज्म की मूवमेंट चल रही है, वहां पे आप हाफ सेपरेटिस्ट या उनसे लगाव रखने वाली पॉलिटिकल पार्टीज को किस तरीके से सत्ता सौंप सकते हैं, और वो भी झूठ को आधार बना के।
जी।
तो 370 और 35 ए का फायदा तब होता है जब 2021 के सेंसस के आधार पर डिलिमिटेशन करवाते हैं, यानी वो अगले कदम वो उठाते हैं एब्रोगेशन के बाद, जो एब्रोगेशन को उसके logical conclusion, they set the clock back in time, और इन्होंने तो बैकडोर से रीइंट्रोड्यूस करना शुरू कर दिया इन्हीं तरीकों से। ये चंद एग्जाम्पल्स हैं, ऐसी सैकड़ों अब एग्जाम्पल्स हैं जिसके ज़रिए हम ये क्लियरली कह सकते हैं कि 370 और 35 ए को आगे ले जाके पूरे तरीके से ख़त्म करने के बजाय बैकडोर से रीइंट्रोड्यूस करने के प्रयास ये सरकार कर रही है, जो बहुत अनफॉर्चुनेट है और जिससे jammu प्रोविंस भी डिसएम्पावर हो रहा है। jammu प्रोविंस की एनस्लेवमेंट एक अब कंटिन्यूस फिनोमिना बन रही है और विजा we kashmir केंद्र सरकार ने jammu को फिर kashmir की कॉलोनी हॉस्टेज रख देना, kashmir को kashmir के मुकाबले सेकेंड ऑर्डर स्टेटस में रखना, डिसएम्पावर्ड स्टेट में रखना, उसी तरीके की परिस्थितियों में jammu को फिर से बांध दिया है।
सर, बात करें भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी जो है 25 लाख वोटर की बात कर रही है, इस पे क्या टिप्पणी देना चाहेंगे?
नहीं, देखिए, उन्होंने नहीं की। जब ये एडिशन, वोटर्स की एडिशन की बात आई तो एक आंकड़ा आ गया 25 लाख, 25 लाख चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर, तो इनके आधिकारिक जो स्पोक्स पर्सन हैं, जो इनके पदाधिकारी हैं, उन्होंने स्ट्रांगली अपोज किया कि किस आधार पे चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर ये कह रहे हैं कि इतने लोग बढ़ गए। kashmir में हाहाकार मच गई है, kashmir के लोग कह रहे हैं कि किस तरीके से हिंदुस्तानियों को यहाँ पे वोट का हक दिया जा दिया जा सकता है। तो अपनी भाजपा की मुस्लिम अपीजमेंट की नीति के चलते उन्होंने सरेंडर किया, उन्होंने खुशियाँ नहीं मनाई, उन्होंने सीईओ पे भी अटैक किए और बाकायदा न्यूज़पेपर में लाखों रुपए की एडवर्टीजमेंट्स दे के लोगों को ये बताया कि कुछ बदलाव नहीं हो रहा, सत्ता jammu kashmir में कश्मीरी मुसलमान के पास ही रहेगी, हम बाहर से कोई वोटर यहाँ पे ला नहीं रहे हैं, केवल सौ डेढ़ सौ वोटर, कुछ हज़ार अभी एलजी की स्टेटमेंट आई थी, कुछ कुछ हज़ार की भी बढ़ोतरी नहीं हुई है।
जी। जी।
तो इन्होंने वो kashmir के उस सेंटिमेंट को जो एंटी इंडिया सेंटिमेंट है, जो हिंदुस्तान के दूसरी स्टेट्स के नागरिक ऑर्डिनरली यहाँ पे जो रह रहे हैं, जो देश के साथ हैं, जो राष्ट्र के साथ हैं, वेस्ट पाकिस्तानी रिफ्यूजीज जिनको इस एडिशन से फ़ायदा मिला, अभी वोट डालने का हक मिला, वाल्मीकि दलित समाज के लोग, तो उनके उनके खिलाफ जो kashmir ने एक मुहिम बनाई, उसके सामने घुटने टेकते हुए kashmir के साथ ही खड़े होके इन्होंने तो अपोज किया है। They have not welcomed this move और एडवर्टीजमेंट्स दे के कहा है कि ऐसा ऐसा कुछ नहीं है और ना ही हम होने देंगे।
सर, भारतीय जनता पार्टी के ऑफिस की बात करें, ऑफिस के सामने ही आपने देखा और सुना भी होगा एम नरेगा के बच्चे एम्प्लॉयज़ जो है वो लगातार अपनी मांगों को लेके बैठे हैं। ऐसा तो है नहीं कि कई सारे वहाँ पे नेता लोग जो है वो वहाँ पे आते हैं, सीनियर लीडर की बात करें, वहीं पे प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, वहीं पे मिलते हैं, वहीं पे हमारे प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना भी मौजूद होते हैं, लेकिन उन्होंने यही कहा मीटिंग तो होती है लेकिन सिर्फ दावे जो है वो खोखले नजर आ रहे हैं। इस पर क्या कहेंगे?
नहीं तो वो तो बीजेपी का कंसिस्टेंट ट्रैक रिकॉर्ड है ही कि जो भी लोग उनके ऑफिस के सामने बैठ के धरना प्रदर्शन करते हैं और अपनी डिमांड्स की पूर्ति के लिए उनसे आग्रह करते हैं तो किसी की भी डिमांड्स पूरी नहीं की जाती, कोई किसी की सुनवाई नहीं होती। इसीलिए चाहे आप डेली वेजर्स को ले लीजिए जो कई वर्षों से प्रोटेस्ट कर रहे हैं लगातार, पीएचई के मुलाजिमों को ले लीजिए, daily wagers from PHE department Jal Shakti या पीडीडी के लोगों को ले लीजिए, आप होम गार्ड्स के लोगों को ले लीजिए, आप एसपीओज़ को ले लीजिए, आप पीडीसीज़ को ले लीजिए, आप तमाम ऐसे लोगों को ले लीजिए जिन्होंने अपने प्रोटेस्ट जो हैं वो चार पाँच साल पहले शुरू किए थे, जस के तस वैसे ही प्रोटेस्ट इनके चल रहे हैं।
लगातार ji
नरेगा स्टाफ की आपने बात की, देखिए धरने पे बैठे हैं, कोई उनकी सुनवाई नहीं हो रही, झूठे आश्वासन दिए जाते हैं, झूठ बोला जाता है, दबाव बनाया जाता है, केसेस फाइल करने की धमकियां दी जाती हैं, क्रश करने की कोशिश की जाती है, अल्टीमेटली लाठीचार्ज भी किया जाता है, बच्चियों पे, महिलाओं पे लाठीचार्ज किया जाता है, उसकी भी इंस्टांसेस आपको दिखी, गरीब मजलूम पे लाठीचार्ज किया जाता है, उसके भी सबूत आपने ही सारी जनता को दिखाए।
जी।
और फिर जब चीज़ें कंट्रोल में नहीं आती तो मेजर प्रोटेस्ट साइट्स को गैग करने के ऑर्डर्स निकाल दिए जाते हैं। तो ये स्टेट ऑफ अफेयर्स है। मुझे लगता है कि ये क्रांति के अलावा दूसरा कोई चारा नहीं है। और जिस तरीके से jammu संभाग को डिसएम्पावर्ड स्टेट में रखा है, मुझे लगता है कि jammu संभाग के लोग खड़े होके जो दिल्ली और kashmir के बीच में ये एक कॉन्ट्रैक्ट है, एग्रीमेंट है कि kashmir के हाथ में ही सत्ता दे के झूठ के आधार पे jammu को उसका गुलाम बना के रखना है, जब तक उस कॉन्ट्रैक्ट को चुनौती नहीं दी जाएगी jammu संभाग के लोगों द्वारा, तब तक हमारी समस्याओं का निवारण नहीं हो पाएगा।
सर, होमगार्ड को लेके हमारे एक मीडिया कर्मी ने एक आवाज़ उठाई थी, प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना से सवाल पूछा था, सताईस सौ से क्या घर चलता है, यहाँ तक कि नौ हज़ार सैलरी क्या घर चलता है, आप चला सकते हैं घर? तो उन्होंने आगे से यही बोला, मैं चला सकता हूँ, मैं तो एक फ़कीर हूँ।
नहीं, ये देखिए तो बड़ी इनसेंसिटिव अप्रोच है गवर्नमेंट की भी और पार्टी की भी टुवर्ड्स these people. ये तो उनकी खिल्ली उड़ाने वाली बात है, उन्हें ह्यूमिलिएट करने वाली बात है, उन्हें क्या मेरे पास तो शब्द नहीं है कि किस तरीके का जब आप इतना इत, इत, इतना ट्रिवलाइज कर देते हैं एक इतनी विकट समस्या को, मुझे लगता है बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। जो जो लीडरशिप, जो लोग जो सत्ता में हैं, अगर संवेदना तक नहीं रखेंगे तो मुझे नहीं लगता कि वो कभी भी कन्विक्शन अपने मन में पैदा कर पाएंगे कि इन लोगों का काम करें, इन्हें रेगुलराइज करें। उनके हाथ साइन करने के लिए उठ ही नहीं सकते, क्योंकि साइन करने के लिए इन लोगों के हक में आपके हाथ तभी उठेंगे अगर आप उनके प्रति संवेदना रखते हैं। पर आप खिल्ली उड़ाते हैं उनकी, आप ये कहते हैं सत्ताईस सौ में मैं घर चला लूँगा, नौ हज़ार में मैं घर चला लूँगा। आज बहत्तर बहत्तर महीने हो गए पीएचई डेली वेजर्स जो हमारे घर में पानी सप्लाई करते हैं और पानी का उपयोग आप समझिए, बहत्तर बहत्तर महीनों से उनको सैलरीज नहीं मिली है।
जी।
तो आपकी अगर संवेदना ही नहीं है उनके प्रति तो आप किस तरीके से कर चाहते हुए भी उनके फेवर में ऑर्डर पास करेंगे? आप कभी नहीं करेंगे, अंदर से आएगा ही नहीं आपको। तो ये परिस्थिति है।
सो जेएमसी की बात करें तो वो तो स्मार्ट सिटी में लगी हुई है, स्मार्ट सिटी स्मार्ट सिटी बनाने में लगी। दूसरी तरफ से आपने देखा होगा, सुना होगा, एक बीमारी जो है वो फैल रही है जो कि हमारे जानवरों में, गायें जिसको माता कही जाती है, कई सारी गायें उस बीमारी से मर रही है और यहाँ तक कि बदबू भी फैल रही है। इस पे क्या टिप्पणी देना चाहेंगे?
नहीं, इसमें तो सरकार को स्टेप्स लेने हैं और मुझे लगता है कि प्रोबेबली अवेयरनेस कैंपेन स्टार्ट किया भी है और कुछ वॉर रूम्स या कुछ इस तरीके की चीज़ें बनानी पड़ेगी जहाँ पे कोई भी एनिमल या गाय अगर इस लंपी स्किन डिजीज़ जो भी फैल रहा है उससे ग्रसित हो रही है, हो सकती है, तो उसके इलाज का पूरा प्रबंध हो।
जी।
और दूसरा ये कंटेजियस डिजीज़ है तो इसके स्प्रेड को रोकने के लिए मैं शायद देख रहा था कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के कुछ ऑर्डर्स भी आए हैं कि यहाँ से पशुओं को नहीं लेके जाया जाएगा पैदल, तो वो इसी तरीके से होगा।
बिल्कुल।
मुझे लगता है कि समाज की भी जिम्मेवारी है कि इस कंटेजियस डिसीज़ को फैलने से रोका जाए। हाँ, जहाँ पे बदबू फैल रही है, जहाँ पे प्रॉपरली डिस्पोजल नहीं हो रहा है, वहाँ पे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को अपने रिसोर्सेज पंप इन करने चाहिए, इफेक्टिवली डील करना चाहिए immediately. I don't I do not know कि इन्होंने इसे पहले परसीव क्यों नहीं किया पहले, that I do not know.
ji.
वो प्रॉबेबली आप उनसे पूछ सकते हैं और इन्फॉर्मेशन कोई इनकी तरफ से आए तो फिर हम उस पर बात रख सकते हैं कि इनका क्या था।
जी।
आ, पर मुझे लगता है कि उस दिशा में सरकार को अब इफेक्टिवली कदम उठाने चाहिए और प्रोफेशनल तरीके से ऐसी समस्याओं को हैंडल करना चाहिए। कोविड हैंडल करने के चलते महामारियों से और ये जो कंटेजियस डिजीज़ है इनको हैंडल करने में काफ़ी एक्सपीरियंस भी गेन किया है हमारी हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप ने में, में जो मुलाजिम है उन्होंने।
बिल्कुल।
मुझे लगता है कि प्रोफेशनल तरीके से काम करेंगे तो ठीक रहेगा।
हमारे चैनल के माध्यम से जो लोग आपको देख रहे हैं, आप उनको क्या मैसेज छोड़ना चाहते हैं?
देखिए, ये डू एंड डाई बैटल वाला सवाल है। आने वाले चुनावों में, आने वाले इलेक्शंस में jammu संभाग की पॉलिटिकल डिसएम्पावरमेंट और पॉलिटिकल लिबरेशन को दूर करने के लिए jammu संभाग के लोगों को स्वयं ही खड़ा होना पड़ेगा। और स्वयं जब मैं खड़ा होने की बात करता हूँ तो मैं ये कहता हूँ कि jammu की समस्याओं का निवारण ना ही कोई दिल्ली बेस्ड पॉलिटिकल पार्टी कर सकती है, ना ही kashmir बेस्ड पॉलिटिकल पार्टी कर सकती है, क्योंकि ये तो कॉन्ट्रैक्ट में है, जिस कॉन्ट्रैक्ट में jammu को गुलाम रखना है। तो इस दिशा में jammu से खड़े होने की जिम्मेवारी एकजुट जम्मू पार्टी ने अपने कंधों पे उठाई है। कोई यूपी बिहार से, कर्नाटका, पंजाब से आके ये लड़ाई नहीं लड़ेगा। लड़ाई हमें स्वयं लड़नी है, हमें ही लड़नी है, हम ही आम व्यक्ति हैं जिन्होंने फिर बाद में खास बनना है इस लड़ाई को लड़के। तो इस लड़ाई में शामिल हो जाएं। एकजुट जम्मू पार्टी जो आने वाले समय में 43 असेंबली सीट्स पे चुनाव लड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ jammu प्रोविंस के, उसे ज्वाइन करें, उसके हाथ मजबूत करें। सेपरेट jammu स्टेट की हमारी डिमांड है। सेपरेट jammu स्टेट जब तक नहीं होता, निरंतर हमारे प्रयास चलते रहेंगे। और मुझे लगता है कि इस प्रयास में आप सब लोगों का अगर साथ रहेगा तो फिर विक्ट्री भी होगी। मीन वाइल मैंने ये कहा कि अगर उससे पहले इलेक्शंस करवाते हैं तो we will participate in elections.
ji.
हालांकि इलेक्शंस नहीं होने चाहिए, jammu को अलग स्टेट बनाया जाना चाहिए, kashmir को दो हिस्सों में तोड़ा जाना चाहिए, वो हमारा जो ऑफिशियल स्टैंड है वो पब्लिक डोमेन में है।
जी।
लेकिन अगर फिर भी, क्योंकि अगर अगर हम सड़कों पर रह के jammu स्टेट की डिमांड उठाते हैं तो और इफेक्टिव तरीके से असेंबली और पार्लियामेंट के ज़रिए भी उठा सकते हैं। और इनफैक्ट रास्ता तो सेपरेट स्टेट का पार्लियामेंट के ज़रिए ही होके आता है, इसलिए Ikjut Jammu पार्टी एमपी कैंडिडेट्स भी उतारेगी दोनों सीटों पे, उधमपुर और jammu, और पार्लियामेंट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस भी लड़ेगी ताकि इफेक्टिव तरीके से सेपरेट jammu स्टेट की लड़ाई को लड़ा जा सके।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया हमें समय देने के लिए। तो दर्शकों देखा और आपने सुना, Ikk Jutt Jammu से Ankur Sharma ji हमारे साथ जुड़े थे कई सारे मुद्दों को लेके, जैसे कि एम जे नरेगा के बच्चों को लेके बात की, एफ डबल ए के बच्चों को लेके, होमगार्ड को लेके, कई सारे मुद्दों को लेके हमने बात की, आपने देखा और सुना।
धन्यवाद।
इसी साथ देखते रहेगा views today, कैमरामैन बंटी डिगरा के साथ सुनिए डोगरा को दीजिए आज्ञा। नमस्कार।